हाय दोस्तों, welcome to Blessed Mom Squad. आज मैं शेयर करने वाली हूँ काफ़ी हेल्दी प्रोटीन रिच ragi ke ladoo की रेसिपी। रागी बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है क्योंकि इसमें प्रोटीन होता है, ये कैल्शियम रिच होती है, इसमें आयरन होता है और फाइबर भी होता है।
सो, रागी के healthy laddoo बनाने के लिए यहाँ पर ये मैंने ली है लोहे की कढ़ाई, इसको मैंने गर्म होने रख दिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक कटोरी रागी का आटा। इसको आपको अच्छे से रोस्ट करना है जब तक कि इसमें से थोड़ा सा अरोमा ना आने लग जाए। आपको पता चल जाएगा जब ये रोस्ट हो जाएगा तो कलर भी थोड़ा चेंज हो जाएगा, जिसको लगभग पाँच से आठ मिनट जो है लग जाएंगे रोस्ट करने में। और आपको ये ध्यान रखना है कि इसमें गैस जो है वो बिल्कुल हाई पे नहीं करनी है आपको रोस्ट करते वक्त, मीडियम टू लो फ्लेम पे आप रोस्ट करें। हाई फ्लेम में क्या होता है, बहुत जल्द फिर जलने का भी डर रहता है, तो बेटर है कि आप मीडियम टू लो फ्लेम पर जो है इसको रोस्ट करिए। दोस्तों ये जो ragi ke ladoo हैं ये बच्चों के लिए तो हेल्दी हैं ही, लेकिन ये आप भी ले सकते हैं, ये बड़े भी खाएंगे तो उनके लिए भी ये काफ़ी अच्छा है। नई मदर्स के लिए ये खाना काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है क्योंकि रागी में कैल्शियम होता है, आयरन होता है, प्रोटीन होता है, फाइबर रिच होता है। तो ये अगर न्यू मदर्स भी लेती हैं तो उनके लिए भी काफ़ी हेल्दी ऑप्शन है। एक तरीका और भी है जिससे आपको पता चल जाएगा कि रागी जो है रोस्ट हो चुकी है या बस होने वाली है। इसमें से स्टीम निकलनी शुरू हो जाती है, यानी कि इसमें से धुआं निकलना शुरू हो जाता है जब रागी रोस्ट हो जाती है। तो अब इसमें से भी धुआं थोड़ा निकलना शुरू हो गया है और इसको बस अब मैं एक से दो मिनट के लिए और रोस्ट करूंगी थोड़ा सा और गैस को बंद कर दूंगी। अभी देखिए धुआं काफ़ी निकलने लग गया है इसमें से और इसका कलर भी अब चेंज होना शुरू हो चुका है रागी का। तो रागी जो है रोस्ट हो चुकी है। अब अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और जो है इसको साइड पर रख दूंगी। गैस को बंद करने के बाद भी इसको आप एक मिनट तक थोड़ा चला लीजिए ताकि नीचे से जो है रागी ज़्यादा जल ना जाए, क्योंकि अभी भी कढ़ाई गर्म है। तो इसको आप थोड़ा सा चला लीजिए गैस बंद करने के बाद भी। अब इस कढ़ाई को मैं साइड रख दूंगी और ये मैंने ली है एक कटोरी मूंगफली। कटोरी मैंने वही ली है जिससे मैंने रागी को नापा था, तो आप एक ही कटोरी का माप रखें। कोई भी आप बर्तन ले रहे हैं, कटोरी ले रहे हैं, तो उसी के माप से जो है आप ये लड्डू बनाएं। तो अब इसको हम करेंगे रोस्ट।
अब यहाँ पर मूंगफली जो है वो रोस्ट हो चुकी है। अब इसको थोड़ी देर के लिए मैं ठंडा होने दूंगी। अब मूंगफली थोड़ी ठंडी हो गई है तो अब मैं इसको ग्राइंड करूंगी। अब ग्राइंड करने के लिए भी आपको इसका उतना ग्राइंड नहीं करना है कि इसका बटर बन जाए, आपको ये उतना ग्राइंड करना है कि थोड़ा थोड़ा जो ये पीनट का पाउडर जो बनेगा वो बस चिपकना चाहिए एक दूसरे के साथ। सो वो मैं आपको दिखाऊंगी अभी किस तरीके से आपको ग्राइंड करना है और किस स्टेप पे आपको रुकना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इतना आपको ग्राइंड करना है कि आप जो ये पाउडर लेंगे ये इस तरीके से थोड़ा सा इकट्ठा हो जाना चाहिए, इस तरीके से जो है एक दूसरे के साथ चिपक जाना चाहिए। ये देखिए, ये जो है ऑलमोस्ट आप थर्टी सेकेंड्स ग्राइंड करेंगे तो आपको ये कंसिस्टेंसी जो है वो मिल जाएगी। तो टेक्सचर आपने देख लिया है, तो आप बीच बीच में मिक्सी चलाकर आप एक बार चेक कर लीजिए। तो इस कंसिस्टेंसी तक आपको मूंगफली को ग्राइंड करना है। अब इसमें हम ऐड करेंगे ये एक टेबलस्पून मैंने लिया है किशमिश, एक कटोरी ये मैंने लिए हैं खजूर। तो ये ऑलमोस्ट दस खजूर मैंने लिए हैं और ये खजूर लिए हैं मैंने सॉफ्ट वाले, ये बिल्कुल सॉफ्ट वाले, देखिए ऐसे ये खजूर होते हैं जो बिल्कुल सॉफ्ट होते हैं, तो ये वाले खजूर मैंने इसके लिए लिए हैं। तो ये भी मैं इसमें ग्राइंडर जार में मूंगफली के साथ ही डाल रही हूँ। इसके बाद इसमें हम डालेंगे इलायची के, ये जो मैंने अंदर के सीड्स लिए हुए हैं, ये चार इलायची के बीज मैंने लिए हैं, वो भी हम इसमें डाल देंगे। अब हमको क्या करना है, हमें ये ग्राइंडर को एक बार फिर से चलाना है ताकि ये जो मूंगफली, खजूर और किशमिश वगैरह हमने जो डाली है ये अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए, तो ये अब अच्छे से मिक्स हो गया है। खजूर, किशमिश, मूंगफली सबका एक अच्छा सा सॉफ्ट सा एक मिक्सचर बन चुका है। अब हम इस मिक्सचर को ऐड करेंगे, जो हमने रागी रोस्ट करी थी उसके अंदर हम ये मिक्सचर ऐड करेंगे। इसमें हमने घी नहीं डाला है क्योंकि मूंगफली के अंदर ऑलरेडी हेल्दी फैट्स होते हैं, तो उसके फैट से जो है इसमें जो भी चिकनाई है वो आ जाएगी। और अब हम इसको मिक्स करते हैं रागी के आटे के साथ। इसको मिक्स करते वक्त आपको ये ध्यान रखना है कि आपके हाथ जो हैं वो सूखे होने चाहिए और बिल्कुल साफ होने चाहिए। तो ये हम कर रहे हैं मिक्स। अब इसको अच्छे से बाइंड करने के लिए मैं इसको एक बड़े मिक्सर जार में डाल रही हूँ और इसको ग्राइंड कर रही हूँ ताकि जो आटा है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। ये मैं पहले भी डाल सकती थी, लेकिन मैंने क्योंकि छोटा जार लिया था, क्योंकि छोटे जार में जो है आपकी ग्राइंडिंग जो है ड्राई चीज़ों की वो अच्छे से हो जाती है, इसीलिए मैंने छोटे जार में बाद में आटा नहीं डाला क्योंकि वो फिर बहुत ज़्यादा हो जाता और उस जार में अच्छे से नहीं आ पाता। तो इसलिए पहले मैंने कढ़ाई में ही मिक्स करके अब बड़े जार में इसको डाल दिया है।
ये देखिए दोस्तों, अब ये अच्छे से ग्राइंड हो चुका है और अब मैं इसको लड्डू बनाने के लिए यूज़ करूंगी और अच्छे से ये बाइंड हो जाएगा। ये देखिए, क्योंकि इसमें मूंगफली का भी फैट है तो ये लड्डू जो है आराम से बन पाएंगे। तो अब मैं इसके लड्डू बना लूंगी। अगर आपको लगता है कि इससे आपके लड्डू सही से नहीं बन पा रहे हैं तो आप इसमें एक दो चम्मच घी भी ऐड कर सकते हैं। आपके पास एक और ऑप्शन है कि आप जब रागी भूनेंगे उस टाइम पे अगर आप चाहते हैं तो आप घी भी ऐड कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप, आप आपकी चॉइस है, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो आप इसमें घी भी डाल सकते हैं।
तो बस अब मैं इसके लड्डू बनाऊंगी। ये देखिए कितने आराम से जो है ये लड्डू बन रहे हैं। और क्योंकि इसमें मूंगफली के साथ साथ हमने खजूर का भी यूज़ किया है तो ये लड्डू जो हैं काफ़ी ईजीली जो हैं बन जाते हैं और सॉफ्ट भी रहते हैं। बस अब ये प्रोटीन रिच हेल्दी ragi ke ladoo तैयार है। I hope आपको रेसिपी पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching Blessed Mom Squad. Good bye, take care and stay safe.